Good morning students, Bharatiya online class में एक बार फिर मैं Himanshu Sharma आपका स्वागत करता हूं। तो बच्चों, पिछली क्लास में हम पढ़ रहे थे कीट नियंत्रण की विधियां, जिसके अंदर हमने वृक्षों पर तने पर पट्टी बांधना ये वाला टॉपिक कंप्लीट किया था। आज चालू करते हैं उसके आगे। आज का जो टॉपिक है वो है पाश या ट्रैप। पाश मतलब होता है जाल, जाल को अंग्रेजी में कहते हैं ट्रैप। तो इस प्रक्रिया में अलग अलग प्रकार के कीटों को इकट्ठा करने के लिए या उन्हें नष्ट करने के लिए क्या करेंगे, अलग अलग प्रकार के पाश या जाल का प्रयोग करते हैं। जो कौन कौन से हैं वो आप देखिए। सबसे पहले होता है प्रकाश पाश। अब प्रकाश पाश क्या होता है, तो आपने देखा होगा बरसात के बाद में जैसे ही अपने घर के आसपास रोड लाइट है या घर के बाहर कोई बल्ब जल रहा होता है, तो उस समय उस लाइट के पास शाम के टाइम पर लगभग सात बजे के आसपास जैसे लाइट चालू होती है तो उस लाइट की ओर बहुत सारे कीड़े अट्रैक्ट होते हैं, आकर्षित होते हैं और उस लाइट के आसपास कीड़ों का एक बहुत बड़ा समूह बन जाता है। तो ये जो समूह बन रहा है कीटों का, ये किस कारण से हुआ है? ये उस प्रकाश के द्वारा अट्रैक्ट होने से हुआ है। और अगर हम यही व्यवस्था अपने खेत में कर दें, मतलब खेत के चारों ओर बड़ा सा पोल लगा दें, उस पर क्या कर दें, एक बड़ा सा मर्क्यूरी बल्ब लगा दें और उस बल्ब के जस्ट नीचे क्या करें, पानी का एक बड़ा पात्र रख दें, उस पात्र के अंदर रासायनिक घोल, कीटनाशी घोल या फिर नीचे आग जला दें, दोनों में से कोई भी एक स्थिति कर दें तो क्या होगा। और ये प्रक्रिया शाम को सात बजे से लेकर दस बजे के बीच में बहुत ज़्यादा प्रभावी होती है। तो ऐसा करने पर कीट क्या होंगे, उसकी ओर आकर्षित होंगे और आकर्षित होने पर क्या हो जाएगा, वो लाइट की ओर आएंगे तो लाइट के द्वारा क्या हो जाएगा, उनके पंख जल जाएंगे और जैसे ही वो नीचे गिरते हैं तो नीचे क्या है, कीटनाशी रसायनों का घोल है या फिर आग जल रही है, तो वो कीट क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं। और इस समय मुख्य रूप से नर और मादा मैथुन क्रिया के लिए इस लाइट की ओर आकर्षित होते हैं, तो उससे अगली जनरेशन भी क्या होती है, ब्लॉक हो जाती है। तो ये था प्रकाश पाश। और प्रकाश पाश के अंदर पेट्रोमैक्स, पेट्रोमैक्स यानी गैस बत्ती या लालटेन का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो आपको सम, आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे ये तकनीक प्रभावी होती है। यह तकनीक मूल रूप से सफ़ेद लट के जो भृंग होते हैं उनके लिए, कातरा, कटुआ लट, गोभी के लट और ज्वार के लट, चने के लट के जो मौत होते हैं उनको क्या करती है, नष्ट करने के लिए प्रभावी है। और इसके अंदर सबसे सरल है, सस्ती है और खर्चा कम होता है और बहुत ज़्यादा इफेक्टिवल है। तो ये था अपना कौन सा, प्रकाश पाश। अब करते हैं नेक्स्ट, चिपचिपा पाश। अब चिपचिपा पाश क्या होता है समझते हैं पहले। तो देखा होगा आपने कि अगर हम अपने खेत के चारों ओर किसी रासायनिक पदार्थ जो कीटों को आकर्षित करता है, जो कीटों को आकर्षित करता है, ऐसा रासायनिक पदार्थ अगर हम खेत के चारों ओर बाउंड्री वॉल पर किसी कागज़ के ऊपर, किसी लकड़ी के टुकड़े के ऊपर लगा देते हैं, किसके साथ में, किसी चिपचिपे पदार्थ के साथ मिलाकर लगा देते हैं, तो उस रसायन के प्रभाव से, उस सुगंधित रसायन के प्रभाव से कीट उसकी ओर आकर्षित होंगे और आकर्षित होंगे तो क्या हो जाएगा, वो चिपचिपे पदार्थ के अंदर चिपक कर वहीं रह जाएँगे, जिससे कीटों को नष्ट किया जा सकता है। तो ये था अपना चिपचिपा पास। और इस प्रक्रिया के अंदर मूल रूप से जो माहू सरसों का कीट होता है, हरा तेला, रसाद, ये ऐसे कीट होते हैं जो क्या करते हैं, इजीली इससे नष्ट हो सकते हैं। ठीक है, तो ये था अपना कौन सा चिपचिपा पास। एग्जाम्पल है इसका आ, सेब के अपवादक या मेगट। मेगट जानते हो, जैसे मक्खी के अंडे लार्वा होते हैं, छोटे छोटे सफ़ेद कलर के से होते हैं, ब्राउन, लाइट ब्राउन कलर के, वो होते हैं मेगट। तो सेब के मेगट को रोकने के लिए ये बहुत बढ़िया एक टेक्निक है, क्योंकि उसके अंदर मेगट को अट्रैक्ट करने वाले रसायन का प्रयोग चिपचिपे पदार्थ के साथ में कर देते हैं, जिससे आसानी से वो कीट इससे चिपक कर नष्ट हो जाता है। तो ये था अपना चिपचिपा पाश। नेक्स्ट है फेरामोन ट्रैप। तो फेरामोन ट्रैप में जानने से पहले आपको फेरामोन शब्द का मतलब समझना पड़ेगा। फेरामोन होता क्या? तो फेरामोन क्या, आपने देखा होगा चींटियों को वो एक लाइन में चलती हैं, मकोड़े होते हैं वो एक लाइन में चलते हैं। क्या कारण होता है? तो देखना कभी भी आप कि इनके जो सदस्य होते हैं जब लाइन में चलते हैं तो अपने शरीर के अंतिम खंड से ये एक विशिष्ट रसायन, जिसे कीट रसायन या कीट हार्मोन कहते हैं, का स्त्रवण करते हैं। और यह कीट हार्मोन दूसरे कीट को क्या करता है, एक डायरेक्शन देता है, दिशा निर्देश देता है। इसी प्रकार रानी मक्खी जो मधुमक्खी के छाते के अंदर है, वो भी अपने रसायन के द्वारा संपूर्ण छाते पर नियंत्रण रखती है। इसी प्रकार दीमक भी अपने टर्मिट एरिया के अंदर, अपने आवास के अंदर इस फेरामोन्स के द्वारा क्या करती है, कंट्रोल करती है। और आप अगर इन चींटियों की लाइन के बीच में थोड़ा सा खुशबूदार पाउडर या कोई अन्य सुगंधित चीज़ रख देते हैं तो फेरामोन का जो प्रभाव है वो कम हो जाएगा, जिससे चींटियाँ वहीं पर कंफ्यूजन होने के कारण वहीं पर इकट्ठा हो जाती हैं। और जैसे ही वापस फेरामोन का प्रभाव उस गंध से ज़्यादा प्रभावी होता है तो वापस वो एक लाइन के अंदर गमन करना स्टार्ट कर देती है। तो ये फेरामोन था। अब आप देखिए, फेरामोन ऐसे रसायन हैं जिन्हें अंतरजातीय, अंतरजातीय मतलब एक ही जाति के सदस्यों को कंट्रोल करने के लिए या आकर्षित करने के लिए प्रयुक्त करते हैं। ठीक है, और इसके प्रयोग से हानिकारक कीट के परजीवी और परभक्षी प्रभावित नहीं होते, केवल उसी जाति के कीट ही इससे क्या होंगे, प्रभावित होते हैं।
लिंग हार्मोन से उपचारित पाश या अन्य प्रकार के पाशों की तुलना में अत्यधिक प्रभावी होता है, क्योंकि यह कीटों की जाति के सदस्यों को विशेष तौर पर क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। इसका प्रयोग 50 मीटर की दूरी पर पाँच पाश प्रति हेक्टेयर की दर लगाना प्रभावी है। मतलब एक हेक्टेयर के अंदर पाँच पाश फिरामोन के लगाकर आसानी से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। फिर आगे बात करते हैं बालवम, एक कॉटन के अंदर होने वाला रोग है। बालवम के लिए अलग अलग ट्रैप मार्केट में अवेलेबल है, जैसे चना, टमाटर, कपास के भेदक कीट। इसमें से एक रबर की कुंडी या ल्योर प्रेजेंट होती है, जिसके से रेगुलर वो हार्मोन का स्त्रवण होता है। फेरामोन ट्रैप में कीटों की समष्टि के आधार पर कीटनाशक दवाओं का प्रयोग करने अथवा न करने संबंधी निर्णय आधार पर किया जा सकता है। मतलब उसके अंदर हानिकारक रसायन भी ऐड करना होता है या नहीं, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि उसका प्रभाव, उसका संक्रमण कितना अधिक है। तो ये था फेरामोन ट्रैप। अब बात करते हैं आगे अन्य क्रियाएं। तो जैसे नींबू, अमरूद, बेर, अनार, ये जो फलदार पादप होते हैं, इनकी वृक्ष की छाल के ऊपर कीट लग जाते हैं, तो उनसे बचने के लिए क्या करना पड़ेगा, इन छालों के जो छिद्र हैं, रंध्र हैं, उनके अंदर एक नुकीले तार को डालकर घुमा देते हैं, जिससे अंदर का कीट, अंदर के अंडे क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इसी प्रकार अनार और अंगूर के फलों को परभक्षियों से और परजीवी कीटों से बचाने के लिए उसके चारों ओर कागज़ का कवर लगा देते हैं या कपड़े की थैली बांधकर लगा दी जाती है, जिससे वो क्या हो जाएगा, उससे प्रभावित नहीं होगा। इसी प्रकार टिड्डी दल को भगाने के लिए, अभी आपने देखा था थोड़े दिनों पहले राजस्थान में टिड्डी दल का हमला हुआ था, तो टिड्डी दल को भगाने के लिए साउंड या फिर आग फेंकने वाले यंत्र, जैसे जिससे लंबी दूर तक क्या होती है, आग की लपट जाती है, ऐसे यंत्रों का प्रयोग करके भी हम क्या करते हैं, टिड्डी दल को जला सकते हैं। इसे बोलते हैं फ्लेम थ्रोवर, यानी आग फेंकने वाला यंत्र। तो ये वो तरीके हैं जिसके द्वारा हम आसानी से इन कीटों को नियंत्रित कर सकते हैं। अब बात करते हैं कर्षण नियंत्रण। कर्षण मतलब कल्चरल। अब जैसे हम अब तक जितनी नाशक कीटों के नियंत्रण के लिए जो तकनीकें यूज़ कर रहे थे खेती में, अगर उन तकनीकों में थोड़ा परिवर्तन करें जिससे या तो कीट की समष्टि में कमी हो जाए या कीट नष्ट हो जाए। तो कर्षण नियंत्रण आपको समझ में आया, मतलब उसमें बदलाव करना है जिसके द्वारा हम आसानी से उसको कंट्रोल कर सकें। ठीक है, तो कीट नियंत्रण की ये जो प्रक्रिया होती है बहुत सरल है। सरल क्यों है? क्योंकि इसमें अपन को बाहर से कुछ ऐड नहीं करना है, कुछ मिलाना नहीं है। सस्ती है क्योंकि इसमें लागत कुछ नहीं है, व्यवहारिक है, आसानी से प्रयुक्त कर सकते हैं, और दीर्घ प्रभावी मतलब लंबे समय तक ये प्रभावशाली रहती है। और इसके अलावा यह केवल उसी जाति के कीटों को नष्ट करती है जिनको नष्ट करवाना है, अन्य पर इसका प्रभाव नहीं होता। अब कैसे होता है वो देखते हैं अपन। तो लेकिन उसके लिए हमें कुछ शर्तें हैं इसकी, वो शर्तें कौन-कौन सी है। सबसे पहले इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन, पारिस्थितिकी जानकारी हमें होनी चाहिए कि उस क्षेत्र में, पारिस्थितिकी किसे कहते हैं, जंतु पादप और आवास के अंतर संबंध को पारिस्थितिकी कहते हैं। तो हमें उस कीट के वातावरण, हमें उस कीट के द्वारा होने वाले प्रभाव की सारी जानकारी उपलब्ध होनी चाहिए। फिर है फसल व नाशक कीट के जीवन चक्र के बारे में जानकारी कि हमें जिस फसल को हम उगा रहे हैं उसकी पूरी जानकारी और उस पर कौन सा कीट लग रहा है, हानिकारक कीट, उसकी पूरी जानकारी होनी चाहिए कि उसमें कैसे बदलाव कर सकें। तो ये सारी जानकारी तभी उपलब्ध होगी, तभी हम उसमें बदलाव कर सकते हैं। फिर हमें नाशक कीट की कमज़ोर अवस्था को पहचानने के संदर्भ में ऋतु जैविक जानकारी आवश्यक है। मतलब जिस कीट का संक्रमण फसल पर हो रहा है तो उसकी सबसे कमज़ोर अवस्था यानी अंडे हैं या उसकी निम्फ है या जो फसल को प्रभावित नहीं करती वो होती है कमज़ोर अवस्था, तो वो कौन सी है, कौन सी सीजन में जनरेट होती है, वो हमें जानकारी होनी चाहिए। और नियंत्रण के लिए उपाय या कितना समय डिटरमाइन करना है, निर्धारित करना है, ये हमें उपलब्ध होना चाहिए, मालूम होना चाहिए कि वो जो कमज़ोर कड़ी है, कमज़ोर अवस्था है, वो कितने समय तक रहेगी और वो किन रसायनों के या किन घटकों के द्वारा या किन भौतिक क्रियाओं के द्वारा क्या होती है, वो नष्ट होगी। तो वो जानकारी अगर हमें उपलब्ध हो तो हम आसानी से क्या कर सकते हैं, इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके तरीके कौन-कौन से हैं, तो देखो कौन सा जो अपना कर्षण नियंत्रण है, कर्षण नियंत्रण का जो पहला स्टेप है कि कौन-कौन सी विधियां हैं, उसमें पहला स्टेप है फसलोपरांत जुताई या निराई गुड़ाई। मतलब फसल उगाने के पश्चात उसकी जुताई करनी चाहिए, फिर निराई गुड़ाई समय समय पर करते रहना चाहिए। तो जिससे मिट्टी के अंदर दबे हुए उसके अंडे होते हैं, कीट की लार्वा अवस्था होती है, तो वो सारे क्या जाएंगे, ऊपर आ जाएंगे गहरी जुताई करने से। और ऐसा होने पर क्या हो जाएगा, आसानी से वो सूर्य ताप से या नमी से या अन्य वातावरणीय कारकों से वो नष्ट हो जाते हैं। फिर है फसल चक्र अपनाना, मतलब हम फसल को बार बार बदल बदल कर उगाएं तो उससे क्या हो जाएगा कि उस पर निर्भर रहने वाले कीट नष्ट हो जाएंगे, क्योंकि अगर बार बार एक ही प्रकार की फसल उगाएंगे तो उन कीटों के, उस पर निर्भर कीटों के सर्वाइव करने की क्षमता अधिक हो जाती है, और अगर इसमें चेंज कर देते हैं तो उससे उनके नष्ट होने की दर अधिक हो जाती है। बीज बोने, फसल लगाने और काटने के समय में फेरबदल करना। आपने सुना होगा अगेती और पछेती फसलें। जी हाँ, ये टॉपिक उसी को क्लियर कर रहा है कि बीज बोने का जो समय होता है उसको थोड़ा पीछे या आगे करके हम उसकी परिपक्व कीट की जो नष्ट करने वाली, प्रभावित करने वाली अवस्था है उसका समय आगे या पीछे कर सकते हैं। और ऐसा होने पर उस समय वातावरणीय अवस्थाएं अलग रहेगी और अलग रहेगी तो कीट आसानी से नष्ट हो जाता है। फिर है प्रतिरोधी किस्मों का प्रयोग।
फसल में अगर किसी कीट विशेष, जाति विशेष का प्रभाव हो रहा है तो उस कीट के प्रति प्रतिरोधी जो किस्में हैं उनका प्रयोग करने पर वो फसल उससे प्रभावित नहीं होती है। अवशेषों तथा खरपतवारों की सफाई से स्वच्छ कृषि करना, मतलब इस समय हमें खेत में जैसे फसल उगाई, उगाने के बाद में फसल को काटा, काटने के बाद में जो फसल के अवशेष बच जाते हैं उनको नष्ट करना आवश्यक होता है, जिसके द्वारा क्या हो जाएगा, वो अन्य जो कीट हैं वो उनके ऊपर सर्वाइव नहीं कर पाएँगे और अगली फसल को प्रभावित नहीं कर पाएँगे। संतुलित उर्वरक व सिंचाई प्रबंधन, फसल में रासायनिक या जैविक खादों का एक निश्चित तुलनात्मक प्रयोग करना चाहिए, न कि ज़्यादा या कम। ऐसा होने पर भी कीटों को पोषण मिलने की संभावना अधिक हो जाती है। तो ऐसे केस में निश्चित आनुपातिक संतुलित उर्वरक का प्रयोग करना चाहिए और समय समय पर सिंचाई, अगर सिंचाई की फसल के ऊपर निर्भर करता है, रसायन के ऊपर निर्भर करता है कि उसे अधिक पानी चाहिए, कम पानी चाहिए, ड्रिप पानी चाहिए, जो भी उसकी व्यवस्था होती है उसके अनुसार इसका मैनेजमेंट करना चाहिए। फिर आता है मिश्रित फसलों की खेती। खेती मिश्रित फसलों की करने से क्या होगा कि अन्य फसल के जो कीट हैं वो संभवतः पहली फसल के नाशक कीटों को क्या करते हैं, वो नष्ट कर देते हैं। तो एक फसल का कीट दूसरी फसल के कीट को नष्ट कर देगा अगर फसल साथ में उगाई जाती है तो। तो मिश्रित फसल करने से ये प्रॉफिट हो जाता है। फिर है फंदा फसल। फंदा फसल आकार, प्रकार, संरचनात्मक रूप से क्या होती है, फसल समान है और बट उसका जो रसायन है वो उस कीट के लिए हानिकारक प्रभाव प्रकट करता है। तो ऐसी फसलों का अगर अपन प्रयोग करें तो संभवतः क्या हो जाएगा, इसके नष्ट होने की दर अधिक होती है। जैसे पत्ता गोभी और फूल गोभी की फसल बोने के पंद्रह दिन पहले अगर इस खेत में लाइन में सरसों की बुआई कर दें तो जो गोभी को नष्ट करने वाले जो कीट होते हैं वो सरसों पर हमला करेंगे और गोभी की फसल पर कीटों का असर बहुत कम होगा या न के बराबर होगा। इसी प्रकार अगर जो अपने कद्दू होते हैं या खरबूजे के खेत के चारों ओर मक्के के कुछ पौधों की लाइन लगा दें तो जो फल मक्खी खरबूजे को और कद्दू को नष्ट करने वाली होती है वो उनको नष्ट न कर कर किसकी ओर अट्रैक्ट हो जाएगी, मक्का को। मक्का की अपन को ज़्यादा लगानी नहीं है तो उससे उसकी ओर अट्रैक्ट होगी तो वो उसको नष्ट करना चालू करेगी तो उस पर उसका प्रभाव होगा नहीं और इसके रहते फसल जो अपनी मुख्य फसल है खरबूजे की है, कद्दू की है, वो बच जाती है। तो ये वो तरीके हैं जिसके द्वारा हम फंदा फसल के रूप में कीटों को कंट्रोल कर सकते हैं। फिर बात करते हैं छांगना या दूर दूर लगाना। अब छांगना या दूर दूर लगाना क्या होता है, आपने देखा होगा जो बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे होते हैं, उन पर नासिक कीटों का प्रभाव भी क्या होता है, अधिक होता है। अब चाहे वो फ़सल हो, चाहे फलदार पेड़ हो, जैसे किसी आम के अगर पुराना बगीचा हो, जहाँ पर पेड़ बहुत ज़्यादा घने हो जाएँ तो उन पर जो आम के फुदके हैं, मैंगो फिड्स हैं, उनका प्रभाव ज़्यादा हो जाता है। तो ऐसे केस में क्या करना चाहिए, उस पादप की कटाई छटाई कर देनी चाहिए, जिससे उनका जो नासिक कीट का प्रभाव क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा और पादप भी स्वस्थ रहेगा। इसी प्रकार जब बहुत ज़्यादा मात्रा में जो अपन फ़सल उगाते हैं तो वो समय समय पर क्या करनी चाहिए, उनकी पौध, जैसे फ़सलें सब्जियों वाली फ़सल लगाते हैं, बैंगन के पौधे लगाते हैं तो जहाँ पौधे बीज अपन ने लगा दिए तो बीज से छोटे पौधे निकलते हैं तो उनको बोलते हैं पौध। उसके बाद में उनको अलग अलग जगह शिफ्ट कर देते हैं, जिससे उन पर डिपेंडेंसी क्या होती है, कम हो जाती है। तो ये वो तरीके हैं जिसके द्वारा हम आसानी से कृषण नियंत्रण विधि के द्वारा कीटों को कंट्रोल कर सकते हैं। तो आपको समझ में आया होगा कि आज हमने पाश के बारे में बात की, प्रकाश पाश देखा, चिपचिपा पाश देखा, फेरामोन पाश देखा, तीन तरह के पाश देखे। फिर हमने कर्षण नियंत्रण देखा। कर्षण नियंत्रण में हमने देखा कि फ़सल उगाने के पश्चात जुताई, निराई, गुड़ाई करके या फ़सल चक्र अपना कर या बीज बोने, फ़सल लगाने, काटने के समय में बदलाव करके या प्रतिरोधी किस्मों का प्रयोग करके या अवशेषों व खरपतवारों की सफ़ाई से स्वच्छ कृषि करके या संतुलित उर्वरक व सिंचाई प्रबंधन द्वारा या मिश्रित फ़सलों की खेती करके या फंदा फ़सल या छांगना तथा दूर दूर लगाने वाली प्रक्रियाओं का प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, कीटों को नियंत्रित कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आप देखना इसको, नोट्स आपको इसके भेज दिए, नहीं भेजे तो आपको मिल जाएँगे, ठीक है, चेक करना आप।